अब आप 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 मुझें स्टुडेंस वेल्कम टो न स्ट ऑलाइन क्लासेज कल हमने पढ़ा था मुर्टक का भूजन उसमें जो दर्सन अगा था उसकी डैठ हो जाती है और परोशी के हांसे अच्छा भूजन आते हैं आज इस स्टूरी में एक नया मोड आएगा जिसमें कि जो दर्सन अगा की पत्नी है वह बहुत बेच्चान देती है कि बच्चों को किस प्रकार खलाए जाए या लानल पाउशन किस प्रकार किया जाए कई दोनों में उनके यहां कोई भूजन नहीं आता है और उनके यहां जो रख्या हुआ खात पलार्थ हैं अत्वा खाने की सामगरिये वह सारी समाफ्ट हो जाती है तो वह अपने बेटे को एक पंसारी की दुकान पर भेजती है कि उससे उधार समन लिया लेकिन पंसारी उससे उधार समन नहीं देता है उसके बाद बहुत ही घटाएं होती है आज हम पढ़ते हैं कल की घानी से आगी सी केम इंसाइड वह अंदर आई बट देड नॉट डियर में सहाथ से हिमार लुप इंटू दा फिवर आइस ओफ और संद फिवर मेंस ब्याग वेटिंग होफ फ्ली होफ फ्ली आशा से बट डेड नॉट डेयर लुप इंटू दा फिवर आई ओफर संस वेटिंग होफ फ्ली है परन्तु आशा पूर्वक इंतजार कर जहीं अपने बेटों की ब्यग्र आँखों में नहीं देख सकी है या आँखों में आखें नहीं मिलाएं नौटे वर्ड वाज इस्पोकन इंदा हुँ कम्रे में एक भी शब्द नहीं बोड़ा गया दा बॉइस सिंप्ली लुक एट हर एम्टी हैं लड़कों ने बस उसके खाली आखों को देखा और अपनी नजने अथ्व आखें लुक एट वाजी लॉंग टाइम लिटा है कि दैड़ यंगर बॉइब ब्रोक दा साइलेंस काफी देर बाद छोटे लड़के ने शान्ति या खमुशी को तोड़ा कि मदा कि आई कांट इस्टेंड एक एनिमोर कि मां कि मैं अब और अजिक सहन नहीं कर सकता या खड़ा नहीं कर सकता कि कि सम्टिंग इज हैपनिंग इंसाइड मैं चुमी एक मेरे पेट में कुछ हो रहा है कि डॉंट बरी चंतित होना माई स्ट्रीट संग मेरे प्यारे बेटे कि चंता मत करो कि इस्टे जंगार कि यह फूक है आई फिल इट्थू मुझे भी यह मैसुस हो रही है कि आयम डाइं आयम डाइं कि मैं मर रहा हूं कि मैं मर रहा हूं कि दा ओल्डर बॉय ओपिंड हिस आइस कि बरे लड़के ने अपनी आचे खुली एंड लुक एट इस ब्रदर और अपने भाई की ओर देखा गुंडलाज लुक एट बोथ अब दें गुंडलाज ले दोनों की ओर देखा दा लिटल बॉय वास साइलेंट छोटा लड़का सांथ था हिस फेस वाज डारकर हिस लिफ ड्राई एंड पैस हिस ब्लड लेस स्किन फेड़ एंड हो लुए उसका चेहरा गहरा हो गया था होट सूख कर जुलस गए थी उसकी रख पहीं तुचा कुम्ला गई थी पोलो गड़े पढ़ना और उसमें गड़े पढ़ गड़े थी इसकिन फेड़ें तुचा का पुम्ला जाना हो गुल्णाज विकॉन टुदा ओल्डर वॉय विकॉन इशारा करना हो गुल्णाज ने बले बड़े लड़के को इशारा किया एंड ये लेफ दारूम तुटा अउसाइड और वह भाद बात्चीत करने के लिए कम्रेशन कर गएगा भी मस्ट गो टू बोडोस दा ग्रोशर हमें बोडोर पंसारी के पास जाना हुआ भी मस्ट आस्पोर समराइज फ्लॉर एंड पटाटूस हम उससे कुछ चावल आटा और आलू मांग सकते हैं तैल हिम वी विल पे हिम इन इस तू देज उससे कहना हम कुछ ही दनों में उनको पैसे दे देंगे अथ्वान का दुटाज देंगे दा बॉइस से भी को वाल नॉट है भी है एनफ टू कीप आउट दा को आउट साइड लड़के का जगे जैसे जगे से फटा हुआ हुआ भार की ठंड को दूर करने के लिए यह बारी नहीं था है यह दूर स्टैंट इन इस लेक्स उसकी तांगों में शक्ति नहीं थी एन है तो इस्टेड़ी इंसेल अगेंस्ट दबॉट और वॉल्फ वाक्ट एजी वाक्ट और जब वह चल रहा था तो दीवार के सारे अपने को स्थिर किये हुए था कि फाइनली अंत में यह रीज दा इस्टोर ऑन दा हिल वे पाड़ी पर इस्टोर या दुकान पर पहुंच गया एंड एंटर दा वार्म दून और गरम कम्रे में प्रवेश्किया अख़विश्य लिए कि वेटेड अंटेल ओल्ड अधर किस्टमर है लैं होपिंग तुबी एविट तुटा तुदा ग्रूसर इन प्राइवेशी एंड टू एंड एंजॉई दा बांट के लिटल लोगा पंशारी से अकेले म्रबास करने की आशामें और खुरी देश्किया कि गर्माहट का अनुद लेने के लिए कि सभी कश्टमर या ग्रावकों को जानी तब उसने इंतिजार दिया कि दैन ही लेफ्ट इस प्लेस कि बाइद फायर साइड तब उसने फायर साइड अंगिटी अनिटी के पास से अपनी जैयर को छोड़ा और एक पाउंड आटा और एक पाउंड आटा और एक पाउंड आलियों के लिए और दिया या आदिश दिया ही पुट हैंड इंटू हिस पॉक्रिट उसने अपना हाथ अपनी जेव में डाला एज अब लीचिंग पॉर हिज मनी मानो कि वह पैसां तक पहुंचने की कोशिश कर रहा हूं दैन प्रेंटेंडेंड प्रेंडेंडेंड भाना बनाना या चूट भून तब उसने भाना बनाया कि वह पैसां को घर पर छोड़ाया है ओहूं आई सीन टू है फॉर्गोटिंग एक अधों ओहूं मुझे लगता है कि मैं यह मतलब पैसे घर पल ही भूलाया हूं इस थंड में घर जाका फिर बापिस आने में मुझे नफ्रत है राइट डाउं इससे लिख ले ना आई विल पे यू तुमारो मैं कल आपका हुक्तान कर दो आँ इत वाजे बिरेव एफ़ां यह एट शाशिक प्रयास या प्रतू था बट ग्रौश्ण यू अब ट्रेट खुबैर लेकिन ग्रोशर पंशारी ब्यापार का तरीका बहुत अच्छे तरह से जानता था फर्स्ट ब्रिंग दा मनी पहले पैसे लाओ जैन यू के टेक दा गॉस्ट फर तुम सामान ले जासाए यूए बिकम स्थेंग तुम बहुत दूबले हुचके हूँ कि संबन हुएज मनी एट होम डजन गेट सुथन जिसके घर में पैसा होता है वह इतना दूबला नहीं होता है दावाई हरी आउट एंब्रेश तु है विज लाइफ हां को एंब्रेश लज्जित होकर उसकी जूट का पता चल जाने से वह लज्जित होकर जल्दी से बहार नकलिया ही फाउंड दा इंसीनेस ऑफ दा इस्टीज मोर अंब्रियमिल दैन यह विपोर ही एंटर दश्टीज दुकान में प्रिवेश करने से तहली कि अप्रिक्षा उसने गली में रूखे पन को अजिक ऐसनी पाया कि एड़ दा कोना ही साव श्मू कमिंग आउट आप दा चमनी आफ दा बाइट हाउस गली के किनारे या नुकड़ पाद उसने सफेद मकान की चमनी से दुआ निकलते हुए देखा हाव है पी वर्दा पीपो पूल लिवड इन इट इसमें रहने वाले लोग कितनी खुश थी इट डिन नॉट अफ़ट टू हिम तो बी जलिएस जलन होना अफ देम उसको उन्सी जलन या इस्षानी भी कि कैने है यह है ऑंद मिदी आइड मेरेशन और इस पीपल को अधी मिद्ग्ड शेंस्थ यह उसके जीवन कंव कि सबसे अच्छा भोजन दिया था ही वाग को एज फास एज ही कुड कि है इस टीज चैट्रिंग चैट्रिंग कट-कटाते हुए टीज दांट कट-कटाते हुए जतना तेजी से संभव था वह घर की ओच चला हुए हाउ है पी वर्दा पीपुल हुए सॉरी देयर वास नो नीज तो से एनिधियं पूहिज मदा एंड बता अपनी मा तथा भाई को उसे कुछ कहने की आप सकता नहीं हुए इस एंप्टी हैंस तोल्ड देयर काउंस कुछ उसके खाली हातों ने श्वैम ही अपनी कहने बना दिए ही तुक ओफ इस क्लॉस एंड वेंट तो इस वैड उसने अपने कप्टे उतारे और अपने पलंग तुक गया कि वेन इस पो जब वह बोला हुए ही सैट उसने कहा है आई एम कोड आई एम कोड मुझे ठंग लग रही हैं मुझे ठंग लग रही हैं दा ब्लैंकेट रोज कंबल अठाया एंड फैर ओन इस टैंबलिंग बोडी और अपने कांपते हुए शरीर के उपार उसे ग्राइए टैंबलिंग कांपते हुए गुल्णाज पाई ओन हम वाटेवार ही कुट पाई गुल्णाज को जो कुछ भी मिला उसने बड़े लड़के के उपार धेर लगा लिया पाई मिंस धेर लगा लिए दा टैंबलिंग लास्टेट पॉर नियाली कू अवस कपकपी लगवड़ दो घंटे तक रही दैन केम दा फिवर तब भुखार आया एंड अग्जर्शन और थकावर दोड़ी दा बॉय ले ओन सब्सक्राइब मोशनलेस कि इस इस इस्टारिंग विकन की नड़का प्रीट केबल निश्चल पड़ा उस्षी आंखें सुन्य में ताक रहीं थी या नहां देख रहीं थी गुल्णाज लिप्टेट दखवार्श एंड ताइट टू कूल दा बाइनिंग बॉड़ी बिदर को रहें गुल्णाज ने दखने की चादर को हटाया तथा उसके तप्ते शरीर को अपने थंडे हातों से शीतलता सी पेश्ट थू दा हाउस तिल इवनी शामता वह नरास्टों कर गर में ही ठहलती रही शी डिन नॉट दू वाट तू दू वह नहीं जानती थी कि उसे क्या खरना था कि दा संबेंट दाउन कि शूर कि अस्त हो चुपा था कि शीन नोटिस कि दा स्मॉल पाइल और कवार कि शीयद टीकिन आफ दा बॉइस और उसने लड़के के शरी से हटाई चाजरों के छोटे से दीर को देखा कि वुडर्ट दियर भी अनिवडी तू किव सम्मनी और और रहे क्या कोई उसे इन सब के बदले पैसा नहीं देगा कि सी रिमेंबर दैट निवर से ताग और जंक इस्टो बेर दे बहुत जूस थी उसे याद आया कि उसके पड़ुस्तों ने कवार की दुखान के बारे में कि उससे बादशित किसी जाओए उप्योग में ली गई बस्तों को बेचते थी बट एक मस्ट भी फ्लूर लेकिन यह अब तक बंद हो जानी चाहिए थी जी वोड हैब तू बेट तल दा मॉर्णी उससे सुबह तक का इंतजार करना पड़ेगा विद इस डिसीज़न केम पीस ओफ माइन कि इस निर्णे से उसके दमाख में शंती आई कि सी स्टॉप पेसिंग एंस सैट डाउन बाई हर सबस्ताइब वें पेसिंग में तहना उसने तहलना बंद कर दिया तथा अपने बेटे के पास बैठ देगी जा बॉइस फिवर इंक्रीज इंक्रीज ब्रद्धी होना या बढ़ना लड़के का बुखार बढ़ गया शी सेट इस्टारी में मुशनलेस वें गत ही अवस्ता में मुशनलेस गत ही अवस्ता में नजरें गड़ाई हुई बैठी रही दा यंगर बॉय कुड़ नोट स्लीप और हुगा सोटा लड़का भूख के कारण नहीं सो सका है यह तू वाज बाचें है इस आई उपन है वह भी अपनी आँखें कोल कर देख रहा था दा सिक बॉय मौन स्लूली टॉष एंड टर्ण इन इस फिवा बीमार लड़का जराशा करहा मौन मिस करहना थोड़ाशा कराया गुखार में टॉष मिस उचला एंड टर्ण हिस फिवा गुखार में अचला और अप्सले गुखार में करवट ली है चीग बर बलिंग उसके गाल तप रहे थी एंड ही टाग इन डिलीडम और वैं डिलीडम कपकात्माती आवाज में वैं कपकपी में ले रहा जाए दा यंगर वन सेट अपने बिस्तर पर बैठ गया एंड आस्ट इन वोईस ओडियो बिल और एसी आवाज में बोला हूं जो केवल उसकी मां को ही सुनाई दें और यूबेस सुनाई देंगा हूं मदा मां बिल माई बिर्दार दाई क्या मेरा भाई मर जाए शी शार वैट कार देंग एजिव टच्ट बाई कोल्ड विंड ओन हर स्कें मानों को इसके शरीर को ठंडी हवाने छू लिया हूँ शी लुक एट हर सन बिट फ्राइंड आए वह फैड में भैवी इतन आई नज्रा उसने भैवी इतन नज्रों से अपने बेटी की ओवर देखा वाई दू आश्वा लड़का एक शन के लिए शांत रहा दैनी लेंग कुलोज टूहर किया एंड सैस्ट और फिर उसके कान के निकट जुक कर अपनी मां के कान के निकट पहुच कर प्या जुक कर बहुत ही दीनी आवाद में कहा ताइब कुह हाइड वाइस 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 वाइफ वे कोशिश कर रहा था अपनी आवाद को छपानी अपने भाई से बिकॉस देन फूर्द विल कम रॉंग वाइफ बहुत यच्छी वाद तो क्योंकि यह बहुत दुफान तकानी क्योंकि सफेद मकान से हमारे लिए भूजाना जाएगा यह झाते लिए एंपने लाद लगी कोशिप यताती क्योंकि से लिए हर लोग्सक्त आवाद कि मत वोगही कर दो वोग्स वाँ वाद रहत है उनाि क्योंकि